आपको यहाँ रैन बसेरे में रहने पे क्या क्या समस्या आती है?
न शौचालय है बगल में, न पानी है। रात में हम लोग का मर मैदान लग जाता है तो अगल बगल में चोरा नुका के बैठ जाते हैं। और दिन में पाँच रुपया दे करके वहाँ यूनाइटी मॉल पर जा करके मर मैदान करना पड़ता है, पाँच रुपया दे के।
रैन बसेरा सरकार द्वारा निर्मित रिक्शा चालकों व मजदूरों के लिए रहने की जगह है, जिसका मुख्य उद्देश्य था कि कोई भी रिक्शा चालक व मजदूर सड़क पर रात ना गुजारे। सुप्रीम कोर्ट ने तेईस जनवरी दो हज़ार बारह को ये निर्देश दिया कि हर रैन बसेरे में एक शौचालय और स्वच्छ पेयजल उपलब्ध हो, लेकिन Patna नगर निगम के लापरवाही के कारण अशोक राजपथ के रैन बसेरे पर आज तक स्वच्छ पेयजल और शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध नहीं हुई है। पानी वगैरह है?
पानी रात में हम लोग बोतल में भर लेते हैं जा कर के, एक किलोमीटर जाना पड़ता है। बोतल में भर लेते हैं, रात में रख लेते हैं। रात में प्यास लगा तो वही बोतल से पानी पीते हैं।
आप यहीं रैन बसेरा में रहते हैं?
हाँ, रहने बसेरा में रहते हैं लगभग चौरासी से।
कितने सालों से? यहाँ पे आपको रैन बसेरा में रहने पे क्या क्या समस्या होती है?
कुछ नहीं मिलता है। तो अगर कोई एक बार देवो कृष्णा पर्सन नगर सेवा वाला कम्बल पूरा बिछा दिया, कम्बल दिया, शाम को दिया और रात में सवेर में ले गया।
कौन ले गया?
वही नगर सेवा वाला ले गया जो रात में ला के बिछा दिया, अफसर आने वाला था तो। और फिर अफसर जब चला गया तो ले गया गिनती कर करके कि सब अपना अपना कम्बल दे दो, लेके चला गया। बाल्टी दे दिया गया पानी पीने के लिए, वो बाल्टी भी लेके चला गया, सब लेके चला गया। कोई आज तक चौरासी से हैं, एक तो कम्बल नहीं दिया।
कुछ नहीं मिल रहा है गरीब लोग को। पानी पड़ता है, पानी जम जाता है, खत्ता गिरने लगता है, ऊपर से डैमेज हो गया है। ना बाथरूम है, ना कल है, कुछ नहीं है यहाँ पर।
उचाड़ा वगैरह होता है?
बेचारा हम लोग खुद दस बीस रुपया चंदा करके अंदर बाहर करते हैं पर्व त्योहार में।
मेरे और मेरे समुदाय की मांग है कि जल्द से जल्द अशोक राजपथ के रैन बसेरे में शौचालय और स्वच्छ पेयजल की व्यवस्था कराई जाए, ताकि यहाँ के लोगों को किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। वीडियो देखने वाले दर्शकों से हमारा अनुरोध है कि zero six one two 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 three seven nine one पे कॉल करके Patna मेयर पर दबाव बनाएं और रैन बसेरे में स्वच्छ पेयजल और शौचालय की व्यवस्था उपलब्ध कराने में हमारी मदद करें। मैं Amir, अशोक राजपथ, Patna, Bihar राज्य से IndiaUnheard के लिए।